राधे राधे आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे श्री शिवाय नमस्तो भ्याम ओम नमस्षिवाय आज मैं आप लोग को कथा सुनाने जा रहे हूँ बुद्ध प्रदोश ब्रत कथा जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं प्रदोश ब्रत भवान संकर को समर्पित होता है और इस दिन प्रदोश के दिन भवान संकर का ब्रत रखा जाता है प्रदोश के दिन प्रदोश काल में ही शाम के समय में, प्रदोश काल के समय में साड़े पांस से साड़े साथ के बीच में यह शुव महुर्थ होता है भवान शंकर की पूजा करने की अवशे करने की कथा सुनने की और आरती करके प्रशाद ले करके शिवाले से अपने घर को आने का सबसे शुव महुर्थ यही होता है भवान शिव की आरात्ना करने का जो कोई भी प्रदोष ब्रत को धारन करते हैं उन्हें शिवाले में जा करके जो कि आपके घर के आसपास कोई भी शिवाले हो तो उस शिवाले में जा करके प्रदोष काल में भवान शंकर का जल अभिशेक करके धूप दीप नैवेद्ध भो लगा करके फूल माला चड़ा करके गठा को सुनना चाहिए उसके बाद आर्ती करने चाहिए भवान संकर से छमा प्रात्ना कर के मोले वावा से अपने दिल profes केकर के शिवाले से अपने घर आना चाहिए अपने हाथ में पुष्प और अच्छत ले ले और कथा का रस्पान करें आज मैं आप लों को कथा सुनाने जा रही हूं बुद्ध प्रदोश ब्रत कथा अमैं कथा सुनाने जा रही हूं अपने हाथ में पुष्प और अच्छत अवसे ले एक समय एक बेक्ति अपनी पत्नी को बिदा कराने के लिए अपने सस्वाल गया वहाँ पर कुछ दिन रहने के बाद में उसने अपने सास ससूर से अपनी पत्नी को बिदा करने के लिए कहा किन्तो सब ने कहा कि आज बुद्धवार का दिन है मैं आज के दिन गमन नहीं करते हैं, वह वेक्ति नहीं माना और हट कर बैठा कि बुध्वाल के ही दिन अपनी पत्नि को विदा करके मैं ले जाऊंगा, अंत में उसकी पत्नि की विदा कर दी गई और वह नगर को चल पड़ा, राह में उसकी पत्नि को व्यास लगी, तो उसे अपने पती से कहा कि मुझे बहुत जोर से प्यास लगी है तब वह व्यक्ति लोटा लेकर रत से उतर कर जल लेने चला गया जैसे वह व्यक्ति पानी लेकर अपनी पत्नी के निकट आया तो वह यह देखकर आश्चर चकित रह गया कि ठीक उसकी ही जैसे पत्नी के साथ रत में बैठा हुआ है उसको अत्यांत प्रोध आया और उसने कहा कि तु कौन है जो मेरी पत्नी के निकट कैसे बैठा है दूसरा व्यक्ति बोला यह मेरी पत्नी है मैं अभी अभी सस्वाल से बिदा करा कर ला रहा हूं वे दोनों व्यक्ति आपस में जगरने लगे तभी राज के सिपाही आए और जो लुबेक्ति लोटा लेकर जल लेने गया था उस बैक्ति को पकड़ लिया और कहा कि चलो अब इसको नगर में राजा के समक्ष ले चलते हैं साथ ही इस्त्री से भी पूछा गया कि तुम बताओ तुम्हारा असली पत्ति कौन है अ बड़ेश भगवान को याद करने लगी वह वेक्ति भी इश्वर से प्रात्ना करने लगा और बोला हे परमेश्वर यह कैसी लीला है सच्चा जुठा कुछ भी पता नहीं चल पा रहा है तभी आकासवानी हुई कि हे मुर्क आज बुद्धवार के दिन तुझे गमन नहीं करना था तुने किसी की बात की नहीं मानी यह सब लीला बुद्ध देव भगवान की है उस वेक्ति ने बुद्ध देव से प्रात्ना करी और अपनी गलती के लिए छमा मांगी तब बुद्ध देव जी अंतर ध्यान हो गए और वह अपनी इस्त्री को लेकर घर आया तथा का ब्रत वे दोनों पति पत्नी नियम पुरवक करने लगे जो वेक्तिस कथा को सरवन करता तथा सुनता है उसको बुद्ध वार के दिन यात्रा करने का कोई दोश्ट नहीं लगता है उसको सब प्रकार के सुखूं की प्राप्ति होती है बगवान बुद्ध की जैहो शांती तथा सर्व सुखूं की इच्छा रखने वालों को बुद्ध वार का ब्रत करना चाहिए विशेस करके ग्रह की सांती के लिए यह ब्रत किया जाता है बुद्ध वार का ब्रत भावान गणिजी को समर्पित होता है साथ में भावान शंकर की भी पूजा की जाती है इ इस ब्रत के समय हरी वस्तों का उपयोग करना सिष्ठ होता है ब्रत के अंत में संकर जी की पूजा धूप बेलपत्र आदिसे करनी चाहिए भवान गणेश को दुर्वा चाहाना चाहिए और साथी बुद्वार की कथा को सुनकर आती के बाद प्रशादे कर जाना चाहिए भवान चंकर अमा पार्वती के विवाह की कथा हमारे पौरानी ग्रंथों में अनेका अनेक देवी देतों के विवाह का वर्णन है किन्तु जैसी भव्य सुन्दर बरात का वर्णन भवान चंकर अमा पार्वती के विवाह के संदर्व में दिया गया है उसकी तूलना कहीं भी नहीं हो सकती है इस बरात कि उसे में कहा जाता है कि इसमें संसार के सभी प्राणी समलित हुए थे और उनके भार से प्रिथवी अपनी धूरी पर जुक गई थी उसे संतुलित करने है तो भवान संकर ने महर सी अगस्त को अपने आशिर्वाद और उनके समस्त पुनिफल क प्रिथवी के दूसरे चोर पर भीजा तब जाकर प्रिथवी का संतुलन सही हो पाया माता पार्वती का भवान शंकर को तपस्या कर विवाह के लिए मना लेना भी एक असम्भोकार था क्योंकि माटा सती के देहिवासंद के पश्चार महादेवैरागी हो गय थे जब ये व गंधर्व, नाग, किनर, यक्ष, भूत, बेद, पिसाच, बैताल, डाकनी, साकनी, यातुदान, ब्रहमराक्षस और इसके अतरिक्तिवी समस्त जातियों के लिए पुझे हैं। के पुत्र पर्वत राज हिमाले की पुत्री थी, वे एक प्रकार से शाही विवाद था, इसी कारण सभी प्रकार की बेवस्था का ध्यान रखा गया था, उधर सभी लोग सबसे पहले अपने पूरे ठाट बाट के साथ कैलास पर सारे देपता उपस्तित हुए, शिवगन तल महादेव का अद्भूत रूप देखकर कह रही थी, कि उनके योगी कन्या तो त्री लोग में नहीं मिलेंगी, बारात और मित्र वर से परिहास ना करें, ऐसा भला हो सकता है, भवान विश्णुभी महादेव का यह रूप देखकर हस्ते वे बोले, ऐसे अद्वित्य वर के के घर में हमें लज्जित होना पड़ेगा, स्री हरी की ऐसी हसी छिठोली सुनकर महादेव ने प्रसन होती वे नंदी से सभी को एकत्रित करने को कहा, तब सब लोगों ने एक साथ ऐसा कोलाहल किया, जिसकी तुलना नहीं हो सकती है, इस तरह से भवान शंकर की बरात निकली तुलसी दाजी लिखते हैं रामचरित मानस में कि बहुती सुन्दर वणन क्या है, कोई मुक हीन विपल मुक का हूँ, बिन पद कर कोई बहु बदबा हूँ, विपल नेन कोई नेन भी हीना, रिष्ट पुष्ट कोई अतितन खीना, इस बरात में कोई बिना मुक का था, किस पतला था, सभी देवी देवता अपने अपने वाहनों के साथ में बरात के साथ निकले, अपने गणो भ्रंगी, वीर्भद्र, भैरव, छेतरपाल, गणेशोर, संखकन, कंकराक, छिलकृत, विसाक, विरकितानन, ये सब अत्यंत्र शोभा दाई दिखाए दे रहे थे, स्व पर स्वन कलस उठाया हुआ था, बरात के मदमे भवान विष्णुवी एवं भवान ब्रह्मा, क्रमस, गरूर एवं हंस पर सारी विवस्ता का निरक्षन करते हुए चल रहे थे, माता गायत्री, सावित्री, सरसुती, लक्ष्मी और अने पवित्र माताएं उस बरात की सोभ बढ़ा रही थी, सब्त रिशियों से त्सवी रिशिमुनी स्वास्ती गान करते हुए चल रहे थे, देवराज इंद समस्त देवताओं से एवं कुवेर, यक्षों, एवं गंधर्वों से घिरे चल रहे थे, सेष्ट मनुस से इन सभी के दरसनकर स्वयम को धन मानते हुए आगे बढ़ रहे थे, भगवान शिव को तनिक पीछे छोड़ कर भगवान विश्णु और परमपिता ब्रह्मा, शेष्ट देवताओं, यक्ष गंधर्वों आदिव को लेकर आगे बढ़े, हिमाले के द्वार पर अनेका एनेक सुन्दर इस्तिरों के बीच माता पार्वत मैनावती की माता मैनावती ने सबका स्वागत किया, श्रीहरी ब्रह्मा जी और सभी देवकाओं का सुन्दर रूप देखका मैनावती अत्यंत प्रवसन हुई, एवं ब्यागरता से भवान शिव के आनेकी प्रतिक्छा करने लगी, शिव गणो भूत प्रेतों से घिरे हिमाले राज भी महादेव की लिरा ना समझ कर उनका वह रूप देखर दुखीत हो गये, हिमाले राज ने दुखी मन से उन अदभूत वेशधारी शिव को द्वार के अंदर आमंतित किया, तभी मैनावती की तंदार तूटी और उन्हें ने उस विवास से मना कर दिया, अ संसार में कोई तूलना नहीं है, को मैं कदापी इस ओगर के हाथों नहीं सौपूंगी, पतानी नारत को मुझसे कौन सा ऐसा बैर था, जो तुम्हारा लगन इस भभूत धारी के साथ लगवा दिया, चाहे मेरे प्राण ही क्यों न जाए, किन्तु मैं ये विवा नहीं होने दूंगी, इस प्रकार मैनावती अपने पुत्र को पकड़े विलाप करने लगी, तब माता पारवती ने मैनावती को समझाते हुए कहा है माता, तुम महादेव की इस लीला को नहीं जानती हो, वैसे भी मनुस्री के प्रारवध में जो होता है, उसे वही प्राप्थ होता ह तब हिमाले राज ने अपनी पत्नी को समझाते हुए कहा कि प्रिये तुम कदाचित अपनी पुत्री को नहीं पहचान रही हो, पूर्व काल में श्री राम की पत्नी सीता का रूप धरने के कारण, जिस जगत जनी सती को महादेव ने त्याग दिया था, वही इसी जन्मे त अंततहवर का स्वागत किया, तब अपनी सास को दुखी देखकर महादेव ने कोमल स्वर में उनकी इक्षा पूछी, तब मैनावती ने उनसे उस ओगण के वेस को छोड़कर राज कुमारों वाला वेस धरने की इक्षा की, उनकी प्रातना को शिवकार कर भगवान सीव ने नारायन से स्वयम का सिंगार करने को कहा, तब भगवान विष्णू और देवताओं ने महादेव को जनवासे में ले जाकर उनका सिंगार किया, और जब वेदी पर आये तो उनका रूप कडोडो काम देवों को भी लजजित कर रहा था, उस समय तक जो कोई देवी पारवत को अधभूत रूप देखकर आश्चर करते वे महादेव की इस अतिसुंदर रूप को देखकर मंत्र मुक्द हो गए, विवासे पूर्व वरवदु पक्षद्वारा अपने कुल का परिचय देने की रस्माई, तब परवत राज हिमाले ने गर्व पुर्वक अपने कुल क परिचय देते वे कहा, यह समस्त जगत जिस महाब्रह्मा से उत्पने हुआ है, मैं उनका पुत्र हूँ, सब्त रिश्यों सहित, सभी मानस पुत्र, प्रजा का पालन करने वाले महराज मनू, देवरसी नारदी त्यादी मेरे भ्राता है, महापरवत मेरु की पुत्री कन्या की माता है, और संसार के सभी परवत और बनस्पती उनके संबनिहीं है, यह करकर हिमाले ने वर से अपने कुल के परिचय देने को कहा, यह देकर सभी ने महादेव की उर्देखा, किन्तु वे मौन बैठे रहे, तभी हिमाले ने श्री हरी एवं अपने पिता ब्रह जी से वर की कुल का परिचे देने को कहा किन्तु वे दोनों भी मौन बैठे रहे तभी सभी को दुविधा में देकर देवर्शी नारत ने अपनी वीडा वजाना आरंब कर दिया यह देकर के मैं नावती ने उनसे पूछा इतनी गंभीर बात पर वे अपनी वीडा की धोनी को क्य की दे रहे हैं तब नारत जी ने कहा ले देवी मैं आपको महादेव की ऊत्पति के विशह में संकेत दे रहा हूं ये स्ट्वेम संंभू है इसले ना तो इनका कोई पीता है ना माता है ना कोई कुल है अथ्वा गोत्र है जब संसार अस्तित में आया तो जो सबसे पहली चीज उत्पने हुई थी वह ध्वनी जो आद इनाद भी इन्ही निर्विकार महारुद्र द्वारा ही अस्तिक में आया है इसी कारण से मैं अपनी वीड़ा को तार्न दे रहा हूँ यह सुनकर हिमाले और मैनावती महादेव के चरणों में जुक गए एवं विधी पुरवक देवी पार्वती का विवा भोले ना से किया स्वेम ब्रह्मा जी ने विवा संपन करवाया तत पहसात मैनावती ने माता पार्विती को शेष्ट सती के कर्तबियों का उपदेश दिया और फिर अनेका अनेक उपहार देकर पर पुरवत राजें अपनी पुत्ति को विदा किया को जो कोई भी भागवान शिव और माता पार्वती के विवाह की इस पावन कथा को सुनता है उनके सारे कष्टों का नास होता है जिस किसी कवी विवाह होने वाला है वे इस कथा को अवस्य सुने यदि किसी कन्या अत्वा वरके विवाह में विलम्ब हो रहा हो, तो इस कथा को सुनने से सिगरी उन्हें मन चाहे वर्वदू की प्राप्ति होती है हर हर महादेव बाबा भोले नात कीज़े, माता पार्वती कीज़े, भवान गणेस कीज़े, भवान विष्णों कीज़े, सभी देवी देवताओं कीज़े, रिशी गणों कीज़े आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ प्रदोश ब्रत के बारे में बहुत लोग एकादसी के ब्रत करते हैं और बहुत लोग प्रदोश का ब्रत करते हैं प्रदोश का ब्रत भवान संकर को समरपित होता है और एकादसी ब्रत भवान विष्णों को समरपित होता है प्रदोश ब्रत भी मैने में दोबार आता है एक शुक्ल पक्ष में एक क्रिश्म पक्ष में जो भवान संकर के अनन्य भक्त होते हैं, जो भवान संकर की अराधना करते हैं, उन पर विश्वास करते हैं, उन्हीं को भजते हैं, उन्हीं को फूचते हैं, वो प्रदोश ब्रत करते हैं जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं भवान संकर तो अवधर दानी है वो तो विचार ही नहीं करते हैं कि इसके भागे में ये चीज है या नहीं है यदि यो प्रसन हो गए तो वो सारी मनोकामनाओं के पूर्ति कर देते हैं तुलसी दाजी लिखते हैं विनय पत्रिका में कि वह ब्रह्मा जी कहते हैं जाकर के विश्णु भवान से कि बताईए जो मैंने भाग में नहीं लिखा है यदि मैंने किसी वेक्ति के भाग में घर नहीं लिखा है तो भोले बाबा उसको महल दे देते हैं रहने के लिए मैंने किसी के भाग में येदी पुत्र ये कोई पुत्री संतान नहीं दी है लेकिन भगवान संकर के राधना करके वह बेक्ति ये भी प्राप्त कर लेता है संतान की प्राप्ति कर लेता है ये ऐसे आउधरदानी है ब्रह्मा जी पूसते हैं भगवान विष्णू से जाकर के कि बताइए मेरा लिखा हुआ ही कट जाता है भगवान विष्णू सुनते हैं और मुस्कुरा देते हैं और कहते हैं उनका नाम ये भोले भंडारी वह तो भोले है ही है उनको मैं कुछ नहीं कहूंगा उनसे मैं किसी बावा मुझे भी बहुत प्रिये हैं यानि भगवान विष्णु को भी भगवान संकर बहुत प्रिये हैं वो जो भी करते हैं भगवान विष्णु खुश रहते हैं कि उन्हें बहुत मानते हैं इस तरह से वह एक देवे धाम की बात है कि वहां देवे धाम ब्रह्म लोक जो भी के हैं जहां भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों के आराधना करते हैं और दोनों एक दूसरे के इस तरह से परसपर प्रेम पुर्वक भाव रखते हैं एक दूसरे के प्रति बहां ब्रह्मा जी को थोड़ा जरूर पले सानी होने लगती है कि मैं जिसको भागे में भी नहीं लिखाऊंँ वह विक्ति अपने भागे को बदल सकता है भगवान संकर की पूजा करके प्रदोस्बत करने से इन चीजों की ही प्राप्ति होती है जब धर्वराज राच्यूत होकर अपने भाईयों के साथ वन में चले गये थे तब उन्होंने भगवान कृष्ण से अपने कष्टों को लेकर जो प्रश्ण किया था उस कथा को आप सुनिये युदिष्टिर भवान कृष्ण से पूछते हैं कि हे पुर्शोत्तम ऐसा कौन सो उपाये जिसे हम बर्तमान में संक्रटों से मुक्त हो सके हम लोगों को आगे किसी प्रकार का कष्ट न भोगना पड़े किर्पया ऐसा उपाये बताएं इसकंद कुमारवजी कहते हैं कि जब युदिष्टिर ने विनमरभाव से हाथ जोड़ कर बावार अपने कष्टों के समाधान का उपाया पूछने लगे तो भवान श्रीकिष्ण ने कहा कि हे राजन प्रतेक कामनाओं को पूरा करने वाला एक महान गुप्त ब्रत है युदिष्टिर इस ब्रत के बारे में मैंने कभी किसी को नहीं वताया हे राजन प्राचिन समय में तब सत्यूग था तब परवत राज हिमानचल की कन्या पारवती ने संकर जी को पती रूप में पाने के लिए घने वन में जाकर कठोर तपस्या की लेकिन भग्वान श्री और लोम हरसक तपस्या की लेकिन भग्वान श्रीव को प्राप्त ना कर सगी किर्प्या करके आप मुझे अपने कष्ट विनाशक दिविवरत जिसे नारज जी ने कहा है उसके महत्व के बारे में बताये पारवती जी की बात सुनकर गणे जी उस कष्ट नाशक शुभ दाय ब्रत का वर्णन करने लगे कड़े जी ने कहा अत्यंत्य पुन्यकारी और समस्त कष्ट नाशक ब्रत को कीजिए इससे आपकी सारी मनों कामनाय पुर्ण होंगी और जो विक्ति इस ब्रत को करेगा उसे सफलता जरूर मिलेगी स्रामन मास के किष्ट पक्ष की चतुर्थी तिती की रात में चंद देव का पूजन करना चाहिए उस दिन मन में संकल पे रेना चाहिए कि जब तक चंद रोदे नहीं होगा तब तक मैं पूजन नहीं करूंगी अता निरा हार रहोंगी पहरे गणेश पूजन करके ही स्थापत करने चाहिए मूर्ति को कलश पर पहले एक वस्त बिच्छाए उसके उपर अश्ट दल कमल बनाए कि आकरती बनाए और फिर उस मूर्ति को वहाँ पर इस्थापत कर दें और इसके बाद सोड़स उपचारविदी से पूजन करें प्रतिमा का ध्यान करते हुए कहे हे लंबोदर ने जसे उन्हार आपका मैं आपको करती हुए विग्नराज मैं आपको प्रणाम करती हुए और यह आसन व्यापि पर पे इियूए और इसे ग्रहन करें इसके बाद कहें हे लंबोदर हे आपके लिए पाद्ध है यह संकरसुमन यह आपके लिए अर्ध है हे मापुत्र यह आपके लिए इस्नानार्थ चल है हे वकरतुन यह आपके लिए आचमनी जल है हे शूर्पिकर्ण यह आपके लिए वस्त्र है हे शुशोभीत यह आपके लिए यगोपवीत है हे गणेश्वर आपके लिए रोली चंदन है, हे विग्न विनासक यह आपके लिए फूल है, हे विकट यह आपके लिए धुबत्ती है, हे वावन यह आपके लिए दीपक है, हे सर्वदेव यह आपके लिए रड्डु का नवेद्य है, हे देव आपके निमित यह फल है, हे व देवी देशी घी से 15 लड़ू बनाएं सबसे पहले भगवान को लड़ू अर्पित करें फिर उसमें से 5 लड़ू ब्रामणों को दे दें अपने सामर्थ केंसा दक्ष्णा दें फिर चंदोदे पर चंद्रमा को अर्ग दें अगर देते समय यह कहें कि हे देवी तुम सब ति हर विकतिकी इक्षाओं को पूरा करने वाले हैं आपको मेरा प्रणाम है हे समस्त विग्नों के नाजक आप मेरी कामनाओं को फून करें तत पश्चात बरामण की प्रातना करें हे दिवे राज आपको नमश्कार है आप शाक्षा देप सरूब हैं गड़े श्टिकी जी की लोग के लिए हम आपको लड़ू समर्पित कर रहे हैं हम आपको नमस्कार करते हैं इस प्रकार ब्राह्मा को फज़न कराके घणजी से करें तुम संभन आूतुर्ट को तो एक मास को तो अवसही अवरत कें सामन्च intense को बिरत हरे हैं ऑफनीन एह तो श्हान जाल एर वस्त रज़त बें न आए हम डाद को में युदिन थैंट लें जब इस पूरे कथा को सुन लें तो उस अच्छत फूल भगवान गड़ेश जी के सामने समर्पित कर दें जो भी आपके पास में भोग के वस्तु हो धू तीप नवेद ये सब दिखाएं गड़ेश जी की प्रतिमा को पूजा करें उसके बाद में आरती करें गड़ेश हो तो मोदक लगाएं गड़ेश को दुर्वा बहुत पसंद है दुर्वा अवस्ते चड़ाएं एक यह 21 दुर्वा की दुर्वा का गाठ बना लें गाठ बना करके भवान गड़ेशी के सामने रख दें और गड़ेशी को पीला सिंदूर अवस्ते लगाएं जब आप फिद वर्फी वेगरा मीठाप के पास हो तो उपर डालें इस तरह से डाल करके चंडर मां को अर्ग दें इसे चंडर देपता के भी कृप आपको प्राप्त होगी इस तरह से भवान गडईजी की बड़े ही मन से भ़ोव से पूजा करें गडईजी की इस्तुती अवस्ते क इस इस लोग को इस इस्तुति को यह गणेजी के बारह नाम है इसे अवस्य पढ़ें इन बारह नामों के पढ़ने से गणेजी बहुत ही प्रसंद होते हैं और धन, संपति, आयू, ब्यापार में हानी हो रहा है तो वह भी दूर होता है और सारे विग्णु को भवान करने से दूर करते हैं और सारे कारे बनने लगते हैं सब का मंगल हो इस इस्तुति को जरूर पर है इसके पती का स्वर्गवास हो गया था उसका अब कोई आश्यदाता नहीं था इसलिए प्रात्य होते ही वह अपने पूत्र के साथ भीक मांगने निकल पड़ती थी भीक्षाटां से वह स्वर्म वह पूत्र का पेट पालती थी एक दिन ब्राह्मणी घर लोट रहे थी तो उसे एक लड़का घायल अवस्ता में कराहता हुआ मिला ब्राह्मणी दयावस उसे अपने घर ले आएं वह लड़का विदर्व का राजकुमार था शत्रु शैनिकों ने उसके राज़ पर आक्रमण करके उसके पिता को बंदी मना लिया था और राज़ पर नियंतरन कर लिया था इसलिए वह राजकुमार इधर उधर भटक रहा था राजकुमार ब्रामन पुत्र के साथ ब्रामने के घर में रहने लगा तभी एक दिन अंशुमती नामक एक गंधर्व कन्या ने उस राजकुमार को देखा तो वह उस पर मोहित हो गई अगले दिन अंशुमती अपने माता पिता को राजकुमार से मिलाने लाई उन्हें भी राजकुमार पसंद आ गया, कुछ दिनों के बाद अंशुमती के मातापिता को संकर भगवान ने स्वपन में आदेश दिया कि राजकुमार और अंशुमती का विवाह करा दिया जाए, उन्होंने जैसा कहा वैसा ही अंशुमती के मातापिता ने किया ब्रामनी प्रदोश ब्रत करती थी उस ब्रत के प्रभाव से गंधर्व राज की सेना की सहायता से राजकुमार ने विदर्व से सत्रू को खतेर दिया और पिता के राज को पनः प्राप्तिक्या और आनंद पुर्वक रहने लगा। राजकुमार ने ब्रामनी पुत्र को अपना प्रधान मंत्री बनाया। ब्रामनी के प्रदोश ब्रत के महत्तम में से जैसे राजकुमार और ब्रामनी पुत्र दोनों ही की दिन फिरे वैसे ही हवान संकर अपने दूसे भक्तों के दिन भी फिरते हैं। बोले नात के अविशेक, रुद्रविशेक और शंगार का विशेस महत्व है, इस दिन सच्चे मन से बोले नात की पोजा करने से मनोवांचित फलकी प्राप्ति होती है, कोई भी लड़का ये लड़की अपने शादी विवाह में जो भी अर्चने आ रही हैं, अथवा संतान प्राप्ति की इच्छा से इस दिन पंच गव्वे से महादेव का विशेक करना चाहिए, वहीं ऐसे जातक जिने लक्षमी जी की प्राप्ति और केरीर में सफलता की कामना हो, उन्हें दूसरे विशेक करने के बाद शिव जी पर फूलों की माला अर्फित करनी चाहिए, मान प्राप्ति की जैहू, हर हर महादेव, मेरे ये वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में अबसे बताएं, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अबसे लिख दें, किर्पया चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, धन्यवाद